गुर्मानी चिल्डर्ण आशा करती हूँ, आप से भर में स्वस्त होंगे, प्रसंद होंगे, ध्यानपूर पढ़ भी रहे होंगे बच्चों, आज मैं आपको पार चौदा हिंदी व्याकरणबो का पार चौदा अने कार्थी शब्द पढ़ाऊंगे ठीक है बच्चों, इसका देखिए, पहले आप इसकी परिवाशा सुन लिजिए, ऐसे शब्द जिनका एक से अधीक अर्थी शब्द कहलाते हैं जैसे बच्चों माल लीजिए, एक शब्द है मत लेखिए, जैसे है मत, चीक है, मत का अर्थुआ बच्चों, राए, बोर्ट, चीक है, और ना करना अर्थी बच्चों मत, मत के दीनर को होगे रहा है, एक सेधी करते होगे, राय वोट ना करना अब जैसे राय, पहले मैं आपको इसका बता रही जैसे हम लोग कोई किसी विशेव पर विचार बेमर्च करते हैं तो दो चार लोग बैठे रहते हैं आपस में हम लोग कहते हैं कि आप लोग इस विशेव पर अपनी राय दीजी, तो लोग अपने राय अपने राय पर विचार करते हैं जाए जैसे मतदान होता है न बच्चो जब किसी का चुनाव होता है तो उसमें वोट पड़ता है मैं आपको सबसे सरल भाषा में मताना चाहूंगी जब कभी कैप्टरन का चुनाव होता है हमारे स्कूल में तो हमारे फादर जी क्या करते हैं कि आप लोग को चुनाव करने के लिए कि कुछ बच्चे ये दीदी को वोट देना चाहते हैं वो हाथ उपर करें जो बच्चे ये दीदी ख़या को वोट देना चाहते हैं हाथ उपर करें मोलते हैं न, तो उसमें जितने बच्चों का वोट सबसे जाता रहता है, तो उन्हें उस दीदी बे या कैप्टन थोड़ी कम वोट जिनके रहते हैं, उन्हों आइस का अपन चुल ले आ जाता है, मैं आशा करती हूँ बच्चों कि मेरे इस एक्जामपल से आपको वोट का मत पतलब समझ में आया होगा, ऐसे ही चुनाव होता है, हैना बच्चों? तो न हों ग्या आमच्चों वागना, तो यहां वोट का रहतो है करना। जैसे कंदा यह जानली, वोट करकरें मत्करों, भरम करों आ तो मत्करों य। अइक काम नहीं करों है मैं जैसे आम और जाकि जि करसी में जो ढाता है जो सारे बच्छा को बहुत फ़या बच्छा जा सबॉढ परी नेγαलeen तो दो है एक अतुम अम बच्छो को बहुत है थैंक अब हम इसका मैं दिया चिल्जर्ण अब आप अभ्यासकार का प्रेश नमबर वन देखिए पद के दो अर्थ लिखने आपको ठीक है तो पद का एक अर्थ हो या बच्चो पैर अर्थ हो या वो बहुत अच्छे पद पर है। है अब है अंखเป CH का अर्थ होता है वह बोध दो आप समत रहे रहा हैं còn यह से महीं आते हैं वह इई दहाते हैं और एक सांख्या के आम है त्द्या के अंख्य Candi कि मुझा के यानि की नंबर कि अ क्या है मोगी है ह मैं अरोड मिंझ एरोड का एक अर्थ हो गहा है बाद नुशरा हो गया है भवां सूरी को आप जानते ही है अब आम का कि मैंने बताया था बच्चो साधारण उर एट फल यानि आम मैंगो जो आपलों को बहुत पसंद होता है अब उसके बात हो गया कना शक्व्ध है कना कना कर भास्त Studio 6 सोना, दो दो अठाक को लिखना है, और दूसरा हुए बच्चो, धदूरा, चीक है, ये एक नशीला का दास होता है, ठीक है बच्चो, अब हो गया बलता पैर उपादी, आंक का वोद, संख्या के आंक, अरूर का लाग, सुर्य, आंक, साधारर, एक फल, कनक, सोना, धदूरा, अब बच्चो है, चाह नमबर पर रेखिए, चाह नमबर पर है आपका, उत्तर, चीक है, उत्तर, उत्तर के गोड़त रिखने है, इसका एक नशीला एक दिशा, इसके बच्चो एक दिशा, और इसका आतो जाना जवाब, जैसे प्रश्म का उत्तर होता है, प्रश्म का उत् अब बच्चो प्रश नमबर दो इसमें है नीचे दिये गए अनिकार्थी शब्दों के वाख के बनाकर उनके अर्थ बस्ट कीजिए अब बच्चो ये शब्द से हमें अदोर अलागलब तरीके का वाख के बना रहा है ठीक है जैसे देखिए वार शब्द है वार के थे ईक अर्थ बनाएंगे वार का एक अर्थ हो जाता है च्टो जैसे गिल्ण रभी वार । सोमवार, मंगल वारी वेए वारी हो गाहा ना आज इसमें वार्थ्य बना लेजिए आज रभी वार है ठीक है वार से दूसरा वाख्य बनाएंगे भारत, पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया, वार मतलब हमला आखर मठाला हो गया, जाके मचो, पाकिस्तान ने भारत पर हमला पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया, ठीक है बच्छो, यह आपके दो वाख्य बनाने हैं, ठीक है, वार, पहला वाख्य बन जाएगा, वार का, बगीचे में अने वार्ड के फूल किया है, वार मिल्स रम, ठीक है, देखे बगीचे में, बगीचे में अनेक वर्ड यानि रंग के वर्ड के फूल किले हैं, ठीक है बच्छो, बगीचे में अनेक वर्ड के फूल किले, हैं, देखे बच्छो, इस तैन नमबर में यहां लिती है, नमबर दू में यहां लिती है, वार्ड आई है, बच्छो, यह ठीक है, अब एक वर्ड होगा, अक्षर, को, अक्षर के बाद, खो आता है, अब देखे ऐसे आपने कीजिए, को, अक्षर, चीक है, याई वर्ड के बाद, खो आता है, खो अक्षर के बाद, खो अक्षर आता है, ठीक है, अब आपका नमबर टी, अब है बच्छो, एक शब्द है रस, रस के आपको दो वाट के बनाने हला बलाद, तो रस, एक रस तो जूस वाला हो गया बच्छो जैसे, संत्रा का जूस, है ना, मैंगो जूस, यह सब हो गया, तो रस, संत्रा का रस खटा होता है, एक आप यह लिखेजे, देखे, संत्रा का रस खटा होता है, ठीक है बच्छो, अब दूसरा हो गया रस का, साहित पढ़ने में आनद मिलता है, रस का बूसरा आता है, अब यह के नमबर एक आपका यह हो गया, अब आपका नमबर यहाँ है, साहित पढ़ने में आनद मिलता है, चीक है बच्छो, अब आपका है, अब आपका है, बच्छो, इससे आप पहना वाक्ते बनाएंगे, हाथी के चार पैर होते होते हैं, पढ़ने आपको बताते हैं, पैर होता है, तो आप लिख देजिए, साथी के चार पैर ओते हैं, चीक है बच्छो, अब नमबर दो पर आप लिख जीव लिख देजिए, महात्मा गांगी को राश्ट पिता के उपार देजिए, ठीक है, महात्मा गांगी जीव को, मैं जी यहानी पे रिख जो, ठीक है, महात्मा गांगी जीव को राश्ट पिता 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 है लेके बच्चो महात्मा गांधी जी को राज की पिता की उबादी मिली की पितार बच्चो हमने शब्दों से वाग के बना करके दो वाग के अलग अलग बना करके उसके अर्थ को इसपश्च किया My dear children, question number 3 है, question number 3 उधारण के अनुसार सही अर्थों का मेल कीजिए, चीक है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है वाग इन साराने शब्दों को मैंने आपको पढ़ाया है, इसलिए मैं इसका उत्तर नहीं दिख रहे हूँ उसी शब्दों को कई बार अर्थ के बार आपको समझाया गया है, इसलिए इसका अर्थ मैंने यहाँ बूर्ड पर लिखा, मैंने फ्रेश्न लिख दिया बच्चों फ्रेश्न का उत्तर मैंने बूर्ड के आपको बता दिया है अब बच्चो आप इस पार का गम से कम दो बार वाचन करिएगा और ध्यान पूर्वा पढ़िएगा बच्चो और जो आपको पढ़ते से में कचिना ही आती है या कोई समस्या उत्पन होती है तो आप अपने कॉपी में प्लीज उसको नोट कर लीजेगा और जब आपकी झाल